Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं अर्चना और आज मैं आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो लेकर आई हूं। आपके भी चेहरे पे अगर काफ़ी ज़्यादा दाग धब्बे हो गए हैं, झाइयाँ हो गई है, रिंकल्स की प्रॉब्लम है, सन टैन वगैरह, तो आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी होम रेमेडी का वीडियो लेकर आई हूँ जो कि आपके स्किन प्रॉब्लम्स को तो ख़त्म करता ही है, साथ ही साथ आपके स्किन को एकदम चमकदार और जवां बनाता है। एंटी एजेंट फार्मूला मिला हुआ है इसमें और काफ़ी ज़्यादा आसान है इसको बनाना और लगाना भी। तो आप भी इसको ट्राई ज़रूर कीजिए और हफ्ते में दो से तीन दिन आपको लगाना है और इतना ज़्यादा आप फ़र्क देखेंगे वो तो लगाने के बाद ही पता चलेगा आपको, एकदम से चौंक ही जाएंगे आप। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोगों को भी बता देते हैं कि इस फेस मास्क को बनाना कैसे है और लगाना कैसे है। वैसे तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, फिर भी चलिए बताते हैं। आ, सबसे पहले हमें लेना है चंदन पाउडर। यह है अल्प गुडनेस का सैंडलवुड पाउडर। तो आपके पास जो भी चंदन पाउडर हो वो आप ले सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है हमारे स्किन के लिए। स्किन के दाग धब्बों को ये दूर करता है और चेहरे को बहुत ही ज़्यादा शाइनी बनाता है, ग्लोइंग बनाता है। उसके बाद हमें लेना है एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी में ऐसे गुण होते हैं जो आपके स्किन को तो ग्लोइंग बनाता ही है, साथ ही साथ स्किन को टाइट रखता है, जिससे आप अपने उम्र से काफ़ी हद तक कम दिखते हैं और स्किन को जवा बनाता है। तो एक चम्मच हमें मुल्तानी मिट्टी लेना है और इसके बाद मैं ले रही हूँ, हमें लेना है चावल का आटा और बेसन आधा आधा चम्मच। तो मैंने यहाँ पे मिक्स करके रखा हुआ है चावल और बेसन का आटा। तो इसके पहले भी वीडियोस में आप लोगों ने देखे होंगे, इस तरह से मैं मिला के रखती हूँ। तो ये दोनों तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है हमारे स्किन के लिए, वो तो आप लोगों को पता ही है। और थोड़ा सा हमें लेना है कसूरी हल्दी, या आप चाहें तो जो भी हल्दी पाउडर हो ले सकते हैं, लेकिन कसूरी हल्दी ज़्यादा अच्छा होता है स्किन के लिए। स्किन को इस बहुत ही ज़्यादा निखारता है ये हल्दी। उसके बाद हमें लेना है, ये है नारियल का पानी। तो जो नारियल खाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, अंदर में जो पानी होता है, तो उसको मैंने लेकर स्टोर किया हुआ है फ्रिज में। तो उससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है, स्किन को जो है दाग धब्बों के लिए फ़ायदेमंद पहुंचाता है और चेहरे पे झुर्रियों की प्रॉब्लम्स को ख़त्म करता है। तो आप भी नारियल के पानी का यूज़ ज़रूर कीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है ये हमारे स्किन के लिए। तो एक दो चम्मच के आसपास हमें लेना है नारियल का पानी। उसके बाद मैं ले रही हूँ नींबू का रस, एक चम्मच आधा चम्मच के आसपास। अगर आपके स्किन को नींबू सूट नहीं करता है तो आप इसके जगह संतरे का जूस ले सकते हैं या फिर इसको आप स्किप भी कर सकते हैं या फिर दही भी डाल सकते हैं। तो आप अपने स्किन के अनुसार से चूज़ करें जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने यूज़ किए हैं। तो अगर आपके स्किन को सूटेबल ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। तो इन सबको मैं मिला ले रही हूँ। वैसे अभी एक दो इंग्रेडिएंट्स बाकी है जो कि मैं रखूँगी, आगे मिलाऊँगी इसमें। उससे पहले इन सबको अच्छे से मिला लेते हैं, पेस्ट बन के ये रेडी हो गया। उसके बाद इसमें हम मिला रहे हैं हनी। मेरे पास था ये डाबर का हनी, तो आधा चम्मच के आसपास हमें लेना है हनी, यानी कि शहद, जो हमारे स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अभी सर्दियों का मौसम चल रहा है तो स्किन ड्राई ना हो उसके लिए हनी ज़रूर इस्तेमाल करना है आपको अपने चेहरे के लिए। उसके बाद इसमें मिला लेंगे हम बादाम का तेल। अगर आपके पास बादाम का तेल नहीं हो तो आप इसमें ऑलिव ऑयल भी मिला सकते हैं या फिर कोकोनट ऑयल। बादाम के तेल में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में विटामिन ई होता है जो स्किन प्रॉब्लम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। स्किन को मॉइस्चराइज भी रखता है ये। तो इन सबको मिला लेंगे अच्छे से और एक स्मूथ सा पेस्ट बन के रेडी हो जाता है। तो इसको आपको हफ्ते में तीन दिन लगाना है। चेहरे को धो लेने के बाद इसको लगाना है। केवल 20 मिनट के लिए आपको अपने चेहरे पे रखना है और इतना ज़्यादा फ़र्क आप देखेंगे फ्रेंड्स तो आप लगाने के बाद आपको पता चलेगा और इतना चौंकने वाले हैं, क्योंकि स्किन प्रॉब्लम्स को ये बहुत ही जल्दी से ख़त्म करता है। चेहरे पे जितने भी डार्क स्पॉट्स हैं, झाइयाँ और स्किन प्रॉब्लम्स होती है उस सबको ख़त्म करता है। और जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने मिलाए हैं इसमें वो सारे स्किन के डार्कनेस को भी दूर करने में मदद करता है। वैसे तो कहे कि ऑल इन वन पैक है, यानी कि जितने भी प्रॉब्लम्स स्किन के वो सबको दूर करता है ये। तो आप इसको हफ्ते में तीन दिन लगाएं और कंटिन्यू इसको लगाना है। उसके बाद आप देखेंगे कि आपका स्किन एकदम कोमल, मुलायम और चमकदार और एकदम जवां हो जाएगा। वैसे मैं सिर्फ बोल ही नहीं, नहीं रही हूँ, आप ट्राई कीजिएगा, उसके बाद आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। और अपना एक्सपीरियंस आप हमारे साथ शेयर कीजिएगा हमें कमेंट करके। तो एक मोटा सा लेयर लगा लेना है और 20 से 30 मिनट के लिए आपको रुकना है और उसके बाद एकदम से इसको रगड़ के हटाना नहीं है। वैसे मैं आप आगे बता रही हूँ आप लोगों को कि किस तरह से इसको रिमूव करना है। 20-30 मिनट हो गए और लगभग देखिए सूख ही चुका है। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से ये सूख जाता है। ठंडा के दिन में देख रहे हैं कि इतने अच्छे से ये सूख गया है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, कॉटन में थोड़ा सा पानी लेकर इसको गीला करेंगे, क्योंकि ऐसे अगर हटाएं या धोएंगे तो स्किन को नुकसान पहुंच सकता है। इस तरह से थोड़ा सा गीला करके फिर इसको रिमूव करेंगे और नॉर्मल पानी से धोना है चेहरे को।
और इतना ज़्यादा एक ही बार में आप फ़र्क देखेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें एंटी एजेंट फार्मूला भी मिला है, यानी कि जो भी इंग्रेडिएंट्स मैंने मिलाए हैं वो एंटी एजेंट का भी काम करता है, जिससे आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा जमा और खूबसूरत दिखने लगती है। और सनटैन तो दूर हो ही जाता है और चेहरा इतना ज़्यादा गोरा और चमकदार दिखने लगेगा, वो तो आप देख ही रहे हैं। उसके बाद मैं पानी से हटा रही हूँ, उसको गीला करने के बाद फिर धो लेंगे जाकर, नॉर्मल पानी से, ज़्यादा ठंडे पानी से नहीं धोना है। तो धो लेने के बाद देखिए फेस कितना ज़्यादा ग्लो कर रहा है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक नहीं किए हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। उसके बाद हमें लगाना है थोड़ा सा एलोवेरा जेल और रोज़ वाटर हाथ में लेके, ताकि स्किन ड्राई ना हो और थोड़ा सा मॉइस्चराइज भी हो जाए। अगर आप बाहर निकलना है तो आपको सनस्क्रीन लगा के निकलना है, तो इस तरह से आपको काफ़ी ज़्यादा फ़र्क दिखेगा। Thank you so much for watching friends, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, शेयर कीजिए वीडियो।